दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अमारे चैनल में इस वीडियो के अंदर अब भी आलो लूसेंट समान ने ग्यान इस से रिलेटेट जो है इंपोर्टेंट 40 प्लस कुस्चन जो है इस वीडियो में देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एक चांसर LB, आइकन यानि जो घंटी का निसान है इसे जुरूर से अनकरते हैं ठीक है और यह टोटल जो 40 प्लस कुस्चन है आप इनमेंसे कितने कुस्चन जो है सही कर पाते हैं अपना इसकोर जो है कमेंड बक्स में जुरूर बाता है तो चलिए शुरू करते हैं देखे यहां पर हमार पहला कुस्चन दिया क्या है किस अनुशेद के अनुशार भारत के राश्पती द्वारा राश्टिया पातकाल की घंशला की जा सकती है तो भारत के राश्पती के द्वारा राश्टिया पातकाल की घंशला जो है यह अनुशेद 352 के अंत्रगत जो है किया जा सकता है ठीक प्रावधान जो है अनुशे 322 में दिया गया है दूसरा राश्पति सासन आथ्वा राज्य में आपात इस्तिति ये कौन से अनुशेद में है अनुशे 356 में है और तीसरा जो है ये बीती आपात इसका प्रावधान अनुशे 360 में दिया गया है जो कि राश्पति के द्वरा ये तीनों आपातकाल जो है मतलब लागाया जाता है ठीक है इस्तिती पढ़ने पर इसके अलावा ज़िए हम बात करें अनुशेद 233 की तो अनुशेद 233 में जीला नयाधिसों की नियुक्ति का प्राउधान दिया गया है अनुशेद 233 में जीला नयाधिसों की नियुक्ति का प्राउधान दिया गया है अनुशेद 235 की बात करें तो इसमें अधिनास्त नियालियों पर नियंत्रण का प्राउधान है और अनुशेद 332 की बात करें तो इसमें राजे की बिधान सभाव में अनुशुचित जातियो और अनुसुचित ज़न जाती यों के लिए अस्थानों का राख्षन है ठीक है अनुशित 332 में जो है राज्य की बिद्हान सबहाँ में अनुसुचित जाती यो अर अस्थानों का राख्षन का प्राउधान है आपको याद रखना है question number 2 है भारतिय सम्विधान का कौन सा अनुशेद अस्प्रिस्यता का उन्मुलन करता है अस्प्रिस्यता मतलब छूआ छूट ठीक है छूआ छूट का उन्मुलन कौन सा अनुशेद करता है तो यह अनुशेद 17 करता है ठीक है आंसर वो जायेगा T इसके अलवा याद है हम बात करें अनुशेत चौधा की तो देखिंट है इसमें बीधि के समक्ष समानता का प्रा आधान दिया गया है अनुशेत 8 बात करें तो इसमें प्राणेवं देहिक स्वतंता का संरक्षन जो अनुषिद एकिस में दिया गया है और अनुषिद सोला की बात करें तो इसमें लोक नियोजन के बिशाय में औसर की समानता का प्रावधान है कुश्य नमबर थोड है तो यह निर्वाचन आयूग के प्रामर से राशपती तो किस भाग में सरवाथिक परतिसत भृधी होगी तो सरवाथिक परतिसत बृत्य आएतान में होगी, ठीक है, याद रखना है यदि हम ठोस बस्थु को गरम करें, तो किस भाग में शरवाथिक परतिसत बृत्य होगी, आएतान में बृत्य होगी सी ऑंसर हो जायेका, कूछ्शन नंबर 5 है, तामर संदूसन से बचने के लिए पितल के बरतनों पर समान तक किस धातों की परत चड़ाई जाती है तो ये चड़ाई जाती है रंगे यानि टीन की परत चड़ाई जाती है अंसर हो जाएगा अप्शन है कुश्चन नमबर 6 है दूतिया पंचवर्सी योजना किस मॉडल पर आधारी थी बेरी इंपोर्टन कुश्चन नहीं है दूतिया जो पंचवर्सी योजना थी किस मॉडल पर आधारी थी माहाल नोबिस ठीक है माहाल नोबिस मॉडल पर आधारी थी यह answer हो जाएगा इसके अलावा पंच वर्षी योजना से जो question मतलब एक्जाम है पूशे जाते हैं उसको यहाँ पर हमने लिख रखे हैं टोटल पंच वर्षी योजना जो जितनी भी हुई थी वो सारे यहाँ पर हमने note down किये हैं जो आपके एक्जाम के लिए काफी important है तो द दोग्चेत्र की प्राथमिकता दी गए थी तीसरी की बात करें तो 166 तक रहा था इसमें क्रेशी और उद्यो की प्राथमिकता दी गए थी चोथी पंच वरसी योजना बात करें तो इसमें गर बी और आत निर्भडाबहा गया चटवी पंच वर्सजनाई बात करें तो उन्ने सो असी से पचासी तक जो है इसका कारेकाल था इसमें पांचवी योजना के रूप में ही इसे जोड़ दिया गया था छटवी में ठीक है तो इसमें कुछ ज्यादर चैंज नहीं हुआ इसमें पांचवी जो थी इसको पादक्ता का प्रावधा मतलब इसमें जोर दिया गया आठवी पंच वर्सजजना इसमें इसका कारेकाल होने से 92-97 तक था इसमें रोजगार स्रीजन जन संख्या का नियंतरण जो है इसमें किया गया नौवी की बात करें तो 97 से दूहरदू तक रहा था इसमें साथ पर त पर तिस साथ की साथ पर तिसत बिकास दर कर लक्षे रखा गया था दस वी की बात करें तो 22 से साथ तक यह रहा था ठीक है इसमें सौहर रोजगार और साधनों かा विकास किया गया गया गश्या साथ से बारत तक रहा था ब्यापक और तेजी से विकास हुआ इसमें ब्यापक और तेजी से विकास इगारवी में हुआ बारवी की ब्यात करें तो बारवी जो पंच वर्शी उजना थी इसके कारेकाल बारत से दोहर सत्रह तक जो मतलब ये चला था इसमें स्वास्त सिक्षा और स्वक्षता समागर विकास का इसमें सुधार किया गया याद रखना यह यहां से कुश्चन डेफिनेटल एक चामें पुछे जाते हैं तो आपको यह याद रखना है अगला कुश्चन देखते हैं सातवा नमर कुश्चन है भारत में बीदेशी बीनीमा का रख रखाव कि किसके द्वारा किया जाता है भारत में बीदेशी बीनीमा का रख रखाव किसके द्वारा किया जाता है तो भारतिया रिजर बैंक के द्वारा किया जाता है ठीक है करेक्ट आंसर ही हो जाएगा कुश्चन डंबर आठ है लोग सभा में आंगला भारतिया समुदाए से सदा से मनोनित करने की सक्ति किसके पास है तो किसके पास है राश्पति के पास है भारत के राश्पति के पास है आंसर हो जाएगा बी कुश्चन नंबर 9 है दुग्द प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है रेनीन है ठीक है सी आंसर हो जाएगा कुश्चन नंबर 12 है ज दल में वायू का बुल्वूला मतलब किस तरह से बेवार करता है तो आउतर लेंस की तरह जो है यह बेवार करता है ठीके आंसर हो जाएगा question number 11 है परकास बीकिराणों की प्रकृती होती है तो यह होती है तरंग यांकॉन दोनों पर समान ठीक है तरंग यह अमकॉंड दोनों पर जो है समान होती है ठीक है अंसर हो जाएगा C question number 2L भै निमनलेखित गायस मिसराण में से कौन सा गायस welding के लिए परियुक्त किया जाता है तो welding के लिए कौन सा गायस परियुक्त किया जाता है oxygen तथा acetylene ठीक है oxygen तथा acetylene जो गायस है यह welding के लिए जो है परियुक्त किया जाता है अंसर हो जाएगा B दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू कर दे ठीक है और अपने दोस्तों में share कर दे चैनल पनाया है तो चैनल को एक सुरांग में 10 वार्ट है एक सुरांग में 100 वार्ट है छमता वाले 5 बल्ब लागातार 20 घंटे तक जलाए जाते है संपूर्ण बिधूत खर्च होगी तो संपूर्ण जो बिधूत खर्च होगी 10 यूनिट ठीक है संपूर्ण बिधुत खर्च कितनी होगी 10 यूनिट होगी ठीक है अंसर हो जाएगा C Q14 है लॉक्स किसकी इकाई है लॉक्स जो है किसकी इकाई है प्रदीपती की इकाई है अंसर हो जाएगा D Q15 है बादल किसकारण वाई मंडल में तैरते हैं नीम नगहना तोय कारण ठीक है बादल नीम नगहना तोय कारण जो है वाई मंडल में तैरते हैं Q16 है, छीतिज के समय पे सूरियाओं चंद्रमा के दिर्ख बृतिकार दिखाई देने का कारण है, तो देखे इसके कारण है अपोवर्तन, ठीक है, आंसर वो चाहेगा अपसनी, Q17 है, निम्न में से किस में कोशिका में अच्छी तरह से बेवस्तित निउकलियस नहीं पाय जाता है, तो ये नहीं पाय जाता है, ठीक है, आंसर वो चाहेगा D, Q18 है, आंके लेंस की फोकल दूरी किसके कारण से परिवर्तित होती है, आंके लेंस की फोकल दूरी किसके कारण से परिवर्तित होती है, तो ये सिलियरी मांस्पेसी के, मतलब सिलियरी मांस्पेसी के द्वारा जो है, परिवर्तित होती है, ठीक है, आंके लेंस की फोकल दूरी किसके कारण से परिवर्तित होती है, तो सिलियरी मांस्पेसी के से जो है परिवर्तित होती है दिखर चांश Character नमब में धारत में विए ब्हारत हैंट किल कोल कितने जीले किरेंगे शुमार हो क्तेृटर्च बिखर इंटर्च ले उखँब़िप्श ए ठीड़ रिख क्वाली निकल जाता है तो विटामिन C निकल जाता है ठीक है आंसर हो जाएगा C Question number 21 है निम्न में से किसका मुख्याला जेनेवा नहीं है जेनेवा में किसका मुख्याला नहीं है 200 बैंक का नहीं है ठीक है बाकि इन तीनों का मुख्याला जेनेवा में है अंतराश्टिय स्वास्त संगठन और अंतराश्टिय दूर संचार संग तीनों का मुख्याला कहां है चेनेवा है 200 बैंक की बात करें तो देखे इसका मुख्याला जो है वासिंग्टन डेसिस सनुटराज अमेरिका में है भारत का छेत्रफल कितना है 32,87,263 किलोमेटर 32,87,263 किलोमेटर भारत का छेत्रफल है आंसर हो जाएगा B, raison no.23 है बेशो का सरवाधी का बादिवालणगर कौन सा है बेशो का सरवाधी का बादिवालणगर टॉकियो है भारत का जोह जाएगा B, question no.24 है बंगल का प्रथम गॉरनर जनरल कौन था बंगाल का प्रत्व को नचलन वरेंड हेस्टिंग था ठीके B आंसर हो जाएगा Question No. 25 है Lord Dalhawaji द्वारा अवद कांगरेजी राज्य में बिला किस रीती से हुआ Lord Dalhawaji द्वारा अवद कांगरेजी राज्य में बिला किस रीती से हुआ तो ये कुषाशन के कारंण हुआ था ठीक है कुषाशन के कारंण से हुआ था आंसर हो जाएगा D Question 26 है भारतीय अपुरात्य तो सरवेक्षन की स्थापना किसके काल में हुई थी तो ये होई थी Lord Karajan के काल में C आंसर हो जाएगा Question 27 है भारत में निम्निलेखित में से उपनिवेस बाद के आर्थिक आलोचक थे भारत में उपनिवेस बाद के आर्थिक आलोचक कौन थे दादा भाई नोरोजी महादेव गोबिंद रनाडे और आर्सी दत यानि ये उपर यूग यहाँ पर सभी करेक्ट हो जाएगा अंसर हो जाएगा D Quesion No.28 है मनुने किन नदियों के बीच के छेतर को ब्रहमवर्थ कहा है तो ये सरस्वतियम द्रिश्द्वति नदियों के बीच के छेतर को ब्रहमवर्थ कहा है C आंसर हो जाएगा Quesion No.29 है मेनांडर जो मिलिंद के नाम से मेनांडर जो मिलिंद नाम से भी जाने जाते है किस बिदेशी राजवन से संबंदित है तो देखी ये संबंदित है इंडो ग्रिक से ठीक है मेनांडर जो मिलिंद नाम से जाने जाते है किस राजवन से संबंदित है इंडो ग्रिक से धर्म का सबसे अधिक भिकास हुआ दो से आंसर हो जायाएगा 15 11 से भगवान सीव की पर्थिषटा भगवान सीव की पर्थिषटा में कितने जो तिरék perpet है तो 12 है किरे 00721 32 है सीवा जी का उत्राधेकारी कौन था सीवा जी का उत्राधेकारी सांभा जी थे सी आंसर हो जाएगा छत्रपते सीवा जी के बात करें तो महराज इनकी सांभा जी थे मतलब उत्राधेकारी question number 33 है भारत के किस द्वीप का उधगाम ज्वाला मुखिया है तो बैरन द्वीप का उद्गम जो है जोला मुखिया है ठीक है बात करें भारत का सुक्रिय जोला मुखिय किस द्वीप में इस्तित है तो बैरन द्वीप में भारत का एक मात्र सुक्रिय जोला मुखिय किस द्वीप में इस्तित है बैरन द्वीप कहा है अंडमान निकुबार में तेल की निम्नेलेख़च मेटिओं मैशे किसे सवातक क्रेशयम कहा jis तो कपास की काले मैटिक को सवातक क्रेशयम मैटि कहा जाताएक आनसर गुछी्ष्य नमबर 35 है मेठे पाने का कल्पसर पर्योजना अवस्तित है तो यह अवस्तित है गुजरात में ठीक है आंसर हो जाएगा अप्शने के नाम से ठीक एक अंसर हो जाएगा सी कुज्छे नंबर 27 है बारत के निमनले लेखित टटो में से कौन कॉरो मंदल्द लू टटत है तो यह किरिष्न डेलटा एवाँ कप कमॉरीन के मध्धे इस्तित है ठीक है ङौन Aujourd चाहेगा यह कूष्चे на निम्नेलेखित में से कौन सी नदी का सुरोत है, सुरोत हीमनदों में नहीं है, कौन सी नदी का सुरोत हीमनदों में नहीं है, तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, कोसी का सुरोत हीमनदों में नहीं है, कोसी की बात करें, तो कोसी नदी जो है, नेपाल में हिमाले से निकलती है, और बिहार में भीम नगर के रास्ते से भारत में दाखिल होती है इसे इसमें आने वाली बाड से बिहार में बहुत तबाही होती है जिससे इस नदी को बिहार का अभिसाप कहा जाता है याद रखना है आपको कुशन नबर 49 है भारत को किस रूप में परिभासित किया जा सकता है करेक्ट आंसर बी हो जाएगा एक सराम अधिक किया वाली अर्थविवस्ता के रूप में जो है परिभासित किया जा सकता है अंसर हो जाएगा भी कुश्चन नंबर 40 है भारतिय राष्ट्य कांग्रेस के प्राथम अधिवेशन दिसंबर 1850 में कहां हुआ था मुंबाई में हुआ था ठीक है भारतिय राष्ट्य कांग्रेस के प्राथम अधिवेशन दिसंबर 1850 में कहां हुआ था मुंबाई में हुआ था ठीक है बात करा है भारतिय राष्ट्य कांग्रेस के अस्थापना कभ हुई थी 28不多 1850 को उई थी समस्थापक यह वह हूं थे प्राथम जल होता है तो यह किस परकार का उर्जा का समोहन करता है तो करेक्ट YOU um बी हो जायेगा कटी जो घॉज़य नादरा धनी जो का जो है समोहन करता है नदे का वहता हुई जल ठीक है आंवर हो जायेगा बी को तो दोस्तों ये थे लूसेंट समाने ग्यान के important 41 question आप इन 41 question में से कितने question जो है सही कर पाए अपना इसकोर comment box में जरूर बाता है और वीडियो पसंद आ रहेगा तो please वीडियो को like कर दीजेगा अपने दोस्तों में share कर दीजेगा और channel पनाया है तो channel को subscribe करके bell icon यानि जो घंटिक यानि इसाने इससे जोड सान करते हैं ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो